हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे PUN versus JAI dream11 prediction, यानी कबड्डी का मैच आ गया है। लास्ट ईयर का फिनाले का रिपीट होने वाला है, प्रो कबड्डी लीग का बहुत इंपॉर्टेंट मैच। मेरी फेवरेट टीम खेलने वाली है आज पुनेरी पलटन, सामने है Jaipur pink panthers, last season की चैंपियन। मेरी फेवरेट पुणे पलटन है पुनेरी पलटन, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मेरे को क्यों पसंद है वो आगे आप देखने वाले हो। लेकिन अगर आप नए हो हमारे चैनल पे तो जल्दी से हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाओ, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, टॉप के कमेंट में। यहाँ पे रेगुलरली आपको अपडेट्स मिलती है, चाहे वो क्रिकेट की हो चाहे वो कबड्डी की हो। आप बेहतरीन अपडेट्स देख पाएंगे, बहुत अच्छे से विन भी कर पाएंगे। जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करें जो वेरीफाइड है। यहाँ लास्ट मिनट तक अपडेट्स आपको देता हूँ ताकि बेस्ट से बेस्ट आप टीम कर पाएं। चार लाख अस्सी हज़ार के करीब लोग ऐसे ही नहीं जुड़े, जरूर जुड़ जाएं आप भी। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, आने वाली बिग बैश में इंटरेस्टेड हो, क्रिकेट का बहुत बड़ा टूर्नामेंट है बिग बैश, और प्रो कबड्डी लीग में भी इंटरेस्टेड हो तो जरूर सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन प्रेस करके रखो, दोनों टूर्नामेंट आपके लिए कवर करने वाला। दोस्तों पुनेरी पलटन के बाद स्टार्टिंग सेवन देख रहे हो, बहुत बढ़िया टीम है, बहुत मजेदार टीम है। मेरी फेवरेट इसलिए क्योंकि इनके पास तीन रेडर स्टार रेडर है, मोहित गोयत, असलम इनामदार और आकाश शिंदे। तीनों बहुत अच्छे रेडर है। मोहित गोयत बहुत अच्छे हैं, टैकल भी मार लेते हैं। असलम बहुत अच्छे रेडर हैं, टैकल भी मारते हैं। एशियन गेम्स 2023 के फाइनल में खेले थे इंडिया की तरफ से, और आकाश शिंदे इंडिया की तरफ से सिलेक्ट हुए थे 2023 के एशियन गेम्स के स्क्वाड में, खेले फाइनल कौन थे? असलम। तो तीनों बहुत अच्छे रेडर्स हैं, बहुत काम कर सकते हैं। गोयत और साथ में असलम बहुत अच्छे टैकल भी करते हैं। Then Iran की तरफ से 2023 फाइनल खेलने वाले मोहम्मद रेजा चियाने, जिन्हें बहुत महंगे में लिया गया है, आपने इनको देखा होगा, बहुत टैकल मारे हैं इन्होंने भाई, बहुत अच्छे टैकल करते हैं। और फाइनल एशियन गेम्स में ये रेडर के तौर पर सुपर रेड भी मार के गए थे, तो ये भी काबिल तारीफ ऑलराउंडर हैं। तो ये चार खिलाड़ी मैच विनर हैं, आपकी टीम में जरूर रहें तो बेहतर रहेगा। जो इनका वीक लिंक है वो है अभिनेश नागराजन और संकेत सावंत, दोनों इनके पास लास्ट ईयर थे, एक्सपीरियंस हो गया है लेकिन फिर भी बेहतर कर सकते हैं। Then गौरव खत्री हैं जो कि इनका कॉर्नर का काम करेंगे मोहम्मद रजा चियाने के साथ। तो टीम स्ट्रॉन्ग है, one of my favourites. Last year आपको याद है pkl की स्टार्ट में बोला था आकाश शिंदे नया नाम है, ध्यान रखना, इंडिया के स्क्वाड में सिलेक्ट हो गए हैं। पिछले साल की मेरी पुनेरी पलटन की मैच वन की वीडियो उठा के देख लो, आकाश शिंदे खेले नहीं थे उस मैच में, लेकिन मैंने बोला था ये बहुत अच्छा सुपरस्टार प्लेयर है, आगे बड़ा बनेगा। इंडिया की टीम में ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हैं, ठीक है, एशियन गेम्स 2023 के स्क्वाड में थे। अब यहां आप देखो ऑक्शन में इन्होंने क्या किया, ऑक्शन में इन्होंने मोहम्मद रेजा चियाने को लिया, मोहम्मद रेजा शादलू चियाने पूरा नाम है, दो दशमलव तीन पांच करोड़ में। तो समझ जाओ इनकी इंपॉर्टेंस, बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, star allrounder. Then Ahmad Mustafa Inamdar को लिया। अगर आपको नहीं पता ये कौन है, मैं ये भी बता देता हूं आपको, अभी मैंने पिछले ही स्लाइड पे बताया इनामदार कौन, असलम, असलम के ही छोटे भाई हैं अहमद मुस्तफ़ा ईमानदार।
Then ईश्वर हैं, then Hardeep हैं और वाहिद रेजा एमिराय, ये भी अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन ये दोनों खिलाड़ियों के लिए मैं पर्टिकुलरली ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। यहाँ पे अहमद मुस्तफ़ा इनामदार और मोहम्मद रजा चियाने के लिए, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं इनके पास। अब यहाँ पे आप देख रहे हो लास्ट ईयर के स्टैट्स, तो इनके लिए इनके पास पंकज मोहिते भी हैं स्क्वाड में, ध्यान रखना जो अच्छे रेडर है। तो लास्ट टाइम असलम सत्रह मैच टोटल डेढ़ सौ पॉइंट, जिसमें रेड पॉइंट थे एक सौ अड़तीस प्लस बारह टैकल पॉइंट थे, एट पॉइंट वन उनकी एवरेज एक मैच में रेड पॉइंट थे और सुपर टेन चार लगाए थे। आकाश शिंदे बाईस मैच एक सौ बयालीस पॉइंट, वन थर्टी नाइन इनके raid point, six point three average raid point, super ten लगाए थे पांच। मोहित गोयत सत्रह मैच एक सौ सैंतीस टोटल पॉइंट, एक सौ बीस इनके रेड पॉइंट थे, सत्रह इन्होंने टैकल पॉइंट लगाए थे, सेवन की एवरेज, चार सुपर टेन। भाई ये तीनों ही कमाल के खिलाड़ी हैं, इतना अच्छा रेडिंग डुओ था, ट्रियो मुझे एक्चुअली कहना चाहिए ट्रायो, और उसका पंकज मोहिते भी थे और इस बार मोहम्मद रेजा भी आ गए। ऐसी फाइनल नहीं खेली थी ये, मानता हूँ जयपुर से इसी टीम से जिसके सामने आज मैच है फाइनल हारी थी, बट टीम अच्छी है। पंकज मोहिते तेरह मैच में साठ पॉइंट किए थे, जिसमें बावन इनके रेड पॉइंट थे, आठ टैकल। भाई इनका हर रेडर टैकल भी मार रहा है। आदित्य शिंदे छह मैच बीस पॉइंट इस साल भी इनकी टीम में है। आदित्य शिंदे भी अच्छे खिलाड़ी हैं, इनको रिटेन किया गया है, छह मैच में बीस पॉइंट थे, एक सुपर टेन थी, तो बहुत ऑप्शन है इनके पास। अब डिफेंडर्स, पहले तो हम डिफेंडर्स वही देख लेते हैं, मोहित गोयत और असलम दोनों ने डिफेंस से भी पॉइंट लिया। सत्रह में सत्रह मोहित गोयत, एक सुपर टैकल, सत्रह में बारह टैकल पॉइंट असलम के, एक सुपर टैकल। तो Mohit Goyat on an average एक तो हर मैच में आपको टैकल पॉइंट भी दे रहे हैं। अब मेन इनके लिए मोहम्मद रिजा चियाने लास्ट ईयर इनकी टीम में नहीं थे, लेकिन टोटल बीस मैच चौरासी पॉइंट, ऑन एन एवरेज चार दशमलव एक टैकल पॉइंट मार रहे हैं हर मैच, चार दशमलव एक, it's not less, ठीक है, और दस सुपर टैकल थे। अभिनेश नादराजन पंद्रह में चौंतीस, दो सुपर टैकल। संकेत सवन चौबीस में तीस, जीरो सुपर टैकल। थोड़े इनएक्सपीरियंस्ड है बट लास्ट ईयर के बाद आप बेहतर उम्मीद करोगे। गौरव खत्री सोलह में इनके बीस टैकल पॉइंट, दो सुपर टैकल। बादल सिंह एक और डिफेंडर है इनके पास, बारह में सात पॉइंट टैकल और एक सुपर टैकल। और बादल सिंह भी खेले थे लास्ट सीजन बारह मैचेस और इस साल भी रिटेन किए गए हैं। तो पुनेरी टीम ने बहुत अपने प्लेयर्स रखे हैं, इसीलिए कम प्लेयर्स ऑक्शन में बाय किया और सेम काम किया जयपुर ने। जयपुर तो टीम ही चैंपियन थी, इनका स्टार्टिंग सेवन देखोगे लगभग सेम है। साहुल कुमार बहुत अच्छे खेले थे, सुनील तो बहुत बढ़िया खेले थे, रेजा मेहरबगानी अच्छे खेले थे और अंकुश राठी इनके बेस्ट डिफेंडर थे नंबर वन, ठीक है। इनकी स्टार्टिंग सेवन वही है जो लास्ट ईयर बन रही थी। हाँ, दीपक निवास हुड्डा की कमी है लेकिन टीम में कोई कमी नहीं है, ठीक है। मेन रेडर थे अर्जुन देशवाल, वी अजित कुमार साथ निभाते थे और राहुल चौधरी साथ निभाते थे। सबसे मेन अर्जुन देशवाल है, number one pro kabaddi league के लास्ट ईयर के रेडर थे और number one defender pro kabaddi league last year के अंकुश राठी थे। तो अंकुश और अर्जुन दोनों की बदौलत टीम ने विजय हासिल करी थी। अब यहां अगर मैं आगे बढ़ूं तो ये रेजा जो थे ईरान की तरफ से फाइनल भी खेले थे, अच्छे डिफेंडर है, ध्यान देना, रेजा मेहरबगानी। अब यहाँ पे आपको बहुत नाम देखने को मिल रहे हैं, मैंने ज्यादा प्लेयर्स को हाईलाइट नहीं किया, सभी इनके बेस प्लेयर्स पे ही खरीदे गए हैं। राहुल चौधरी एक अच्छे प्लेयर हैं, इनको भी बेस प्राइस पे लिया गया, लेकिन ये पोस्टर बॉय ऑफ कबड्डी रह चुके हैं, काफी फैमिलियर फेस है, अगर आपको नहीं पता काफी फेमस भी हैं, ठीक है।
बाकी वैसा ही कुछ है, कुछ खास इसके अलावा नहीं है। तीन रेडर थे इनके मेन, तीनों ने लास्ट ईयर खेला था। तीनों के अगर आप पॉइंट देखोगे तो अर्जुन देशवाल 24 मैच 296.296 के 296 raid point, 12 point on an average per match कर रहे थे रेडिंग में, 17 सुपर 10, 24 मैच में 17 बार कैप्टन बना दो इनको, आप जीत जाओगे, ठीक है। We Ajit Kumar 21 match 103 point, raid point 100, ठीक है, टोटल पॉइंट 103 थे, मतलब तीन इनके टैकल पॉइंट है। 4.6 एवरेज रेड पॉइंट, तीन सुपर 10 और सिर्फ 3.38 राहुल चौधरी की आपको देखने को मिलेगी एवरेज, लेकिन दो सुपर 10 थे, यानी दो मैच में राहुल चौधरी ने भी अपने दम पे जिताया। अगर आप तीनों के गिनो ना सुपर 10 22 बनते हैं, और ये टोटल 24 मैच खेले थे I think tournament में, तो 22 सुपर 10 इनके लिए हैं, हर मैच में कोई सुपर 10 लगा रहा है ऑन एन एवरेज, इसीलिए जयपुर चैंपियन बनी थी। चार इनके डिफेंडर मेन, चारों लास्ट ईयर खेले थे, इस साल भी इनके पास है। अंकुश राठी टॉप डिफेंडर थे, 24 मैच 89 टैकल पॉइंट, 5 super tackle, 89 tackle point. Sunil 23 में 64, दो सुपर टैकल, इंडिया के लिए भी खेलते हैं, वाइस कप्तान है इंडिया के सुनील कुमार, ठीक है। साहुल कुमार 24 में छप्पन टैकल पॉइंट, तीन सुपर टैकल। रेजा मीरबगानी, जिसको नहीं पता रेजा मीरबगानी कौन है भाई, ये ईरान के लिए खेलते हैं और एशियन गेम्स फाइनल खेले थे, 16 मैच 36 टैकल पॉइंट, एक सुपर टैकल। सारे स्टैट्स आपने देख लिए, लेकिन फिर भी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो भगवान कैसे माफ करेगा आपको। जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में और टेलीग्राम का जरूर ज्वाइन करना। अब हम अपनी टीम क्रिएट करने चलते हैं। भैया पहला कबड्डी का मैच है जहां पे आपको क्रेडिट इशू आने वाला है, और क्रेडिट इशू तो हम भूल ही गए हैं। आज से एक साल पहले, दो साल पहले हर मैच में आता था, मजा आता था, बड़ा प्लेयर छोड़ना पड़ता था, बड़े बड़े प्लेयर, आपको याद होगा आईपीएल में जॉस बटलर चार सेंचुरीज हर बार लिया था, दो बार जीरो ड्रॉप किया था, तो ये बड़े रिस्क हम ले पाते थे। अब लिया ही नहीं जाता यार, क्यों, कैसे लें अब, क्योंकि क्रेडिट का प्रॉब्लम ही नहीं होता। लेकिन इस मैच में बहुत क्रेडिट प्रॉब्लम है और कबड्डी के मैच में क्रेडिट प्रॉब्लम होना बहुत दिमाग घुमाता है। आप अगर देखोगे मेरी जो फेवरेट टीम बन रही है उसमें क्रेडिट के वजह से मैं नहीं बना पाऊंगा, तो बड़े प्लेयर छोड़ने पड़ सकते हैं। पहले रेडर्स पे आते हैं। रेडर्स में लास्ट टाइम के बेस्ट रेडर, जयपुर को जिताने वाला किंग, यहाँ पे अर्जुन देशवाल, हाईएस्ट रेड किए थे, हाईएस्ट पॉइंट थे पूरे पीकेएल में इनके, ठीक है, पिछले सीजन में बहुत अच्छे हैं, इनको मैंने रख लिया। मोहित गोयत बहुत अच्छी रेड करते हैं, डिफेंस भी मार लेते हैं, इनको भी रखना चाहता हूँ। We Ajit Kumar support raider का रोल करेंगे, सेकंड रेडर बनेंगे ये आदित्य देशवाल के सपोर्ट में, इनका काम इनको रिवाइव करना रहता है, ठीक है। Then यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे रेडर्स हैं, आकाश शिंदे हैं, आकाश शिंदे इंडिया के लिए सिलेक्ट हो गए थे एशियन गेम्स में इस साल, ये भी बहुत काम कर जाते हैं और मैं इनको लेना भी चाहता हूँ। लास्ट टाइम मैंने बहुत तारीफ करी थी, टीम में भी आए थे पुणे की और बेस्ट रेडर भी बन गए थे। Then poster boy Jaipur के पूरे पीके इनफैक्ट राहुल चौधरी, हालांकि इनकी रेडिंग प्रोग्रेस थोड़ी कम हुई है रिसेंट टाइम में। पंकज मोहिते बैकअप रेडर है, रेडर नंबर फोर पुनेरी पलटन के अच्छे हैं। बाकी यहाँ पे भवानी राजपूत अच्छे हैं जो जयपुर के पास है, इनके लिए सब्सटीट्यूट आते हैं, हाइट लंबी है, काम कर जाते हैं। Then ऑप्शंस तो बहुत हैं बट इन्हीं के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। मैं फिलहाल शिंदे के साथ जाना चाहता हूँ। देन असलम ईमानदार, और इनके छोटे भाई भी जुड़ गए हैं अब, दूसरे ईमानदार, ठीक है। बस ई और आई का फर्क है, बट आपको बता दूं ये पता नहीं क्यों इन्होंने स्पेलिंग गलत रखे हैं, इन्हीं के छोटे भाई हैं, थोड़ी शक्ल देख लो, आइडिया लगेगा सेम टू सेम। दोनों अच्छे हैं, लेकिन असलम इंडिया के लिए खेलते हैं और ज़्यादा अच्छे प्रोलिफिक हैं, इनको इसलिए मैं बैक कर रहा हूँ। मोहम्मद रजा चियाने शादलू भैया, कौन कित, किसको मिले हैं इतने पैसे, ईरानी खिलाड़ी इतने पैसे लेके गए भैया, सिर्फ टैकल टैकल से ही बहुत पॉइंट ले जाते हैं। One of the best defenders है पिछले pkl के, बहुत गेम में इन्वॉल्व रहते हैं और रिसेंट एशियन गेम्स फाइनल में इंडिया के सामने ही ईरान से खेलते हुए चियाने ने सुपर रेड भी मार दी थी, तो रेडिंग भी करते हैं, बट इस टीम में मेजर रोल इनका रहेगा एज डिफेंडर। देन यहाँ पे नामदार का मैंने आपको बता दिया था, इनके छोटे भाई हैं, बिल्कुल टैलेंटेड होंगे, क्योंकि असलम जब आए थे भाई मैं तो फैन हूँ असलम का, बहुत अच्छा खेलते हैं, और चियाने। देन यहाँ पे अब मेरे पास डिफेंडर की दो ही जगह बची, लेकिन मेरे पास क्रेडिट देखो सत्ताईस है। जस्ट मान लो मुझे अंकुश और सुनील को लेना है तो मैं सुनील को ले ही नहीं सकता, मेरे पास क्रेडिट नहीं बचे। इस रीजन से आपको कह रहा था मुझे इस मैच में क्रेडिट प्रॉब्लम आ रही है, बट मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। अंकुश राठी सबसे अच्छे डिफेंडर बने थे, टॉप जो रेडर बने थे वो बने थे अर्जुन देशवाल, मैंने पिछले में आदित्य देशवाल बोल दिया, माफ करना, अर्जुन देशवाल और अंकुश जूनियर बने थे सबसे बेस्ट डिफेंडर। ये दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी थी। सुनील कुमार इंडिया के वाइस कप्तान है भाई, एशियन गेम्स में पवन कैप्टन थे, ये vice captain. Then Sahul Kumar है, ये भी अंडररेटेड है, इन्होंने आई थिंक इनका रिकॉर्ड है एक मैच में हाईएस्ट टैकल्स का pkl में, बहुत अच्छे हैं। इनमें या शादलू में ही किसी का रिकॉर्ड है, मोहम्मद रेजा चियाने शादलू, इनका पूरा नाम शादलू आगे आता है। संकेत सावंत, अभिनेश नादराजन, दोनों पुनेरी पलटन के रिटेन डिफेंडर्स हैं। लास्ट ईयर डिसेंट खेले थे बट बढ़िया कर सकते हैं, अब एक्सपीरियंस हो गया है। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे रेजा मेर भिखारी, जिसको नहीं पता भाई ये जयपुर से रेगुलर लास्ट टाइम खेले थे, आपने स्टैट्स में देखा, और ये ईरान के अच्छे खिलाड़ी में आते हैं। लकी शर्मा हैं। देन ऑप्शंस हैं, बादल सिंह है, बढ़िया खिलाड़ी है बादल सिंह भी, बट मैं यहाँ पे अब सिंपली आपको बता रहा हूँ क्रेडिट इशू की वजह से मुझे कुछ रिस्क लेना ही पड़ेगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, पहले अगर मुझे अंकुश चाहिए तो बड़ा रिस्क बनता है, मैं क्या कर रहा हूँ साहुल के लिए जा रहा हूँ और साहुल के साथ मैं संकेत सावंत सोच रहा हूँ, लेकिन फिर मेरे रेडर तो बेस्ट कवर हो गए, डिफेंस में मेरी टीम थोड़ी लैक कर रही है क्योंकि सुनील भी रह गए, अंकुश भी, बट यही मेरा रिस्क है दोस्तों। संकेत सावंत और साहुल के साथ मैं गया हूँ। अगर मुझे कोई सस्ता क्रेडिट वाला खिलाड़ी मिल जाता है मैं उनको लेके हो सकता है अंकुश राठी को भी ले लूँ। अंकुश राठी लास्ट टाइम के हाईएस्ट टैकल करने वाले डिफेंडर थे, ध्यान रखना। कैप्टनसी देखो पुनेरी पलटन मेरी फेवरेट है, लेकिन पिछली बारी pkl में फाइनल में मेरी फेवरेट टीम है, नंबर वन मेरे लिए पुनेरी पलटन है, मुझे बहुत पसंद है। जीती कौन थी फाइनल? जयपुर ने ही पुनेरी पलटन को हराया था। ये फाइनल का ही रिपीट है। अब मेरी टीम में भले ही दो खिलाड़ी हों बट जयपुर की तरफ से बट कैप्टनसी मैं दे रहा हूँ देशवाल को, लास्ट टाइम के बेस्ट रेडर। रिस्क लेना है, चियाने को बैक कर रहे हो तो चियाने को कैप्टनसी दे सकते हो, बहुत बड़ा रिस्क है बट वर्क कर सकता है। वाइस कैप्टनसी के लिए असलम ऑप्शन है, चियाने ऑप्शन है, मोहित गोयत ऑप्शन है। मैं अभी असलम ईमानदार के साथ जा रहा हूँ, जो कि अच्छे रेड भी करते हैं, स्मार्टली खेलते हैं, बहुत अच्छा इनका स्विफ्ट अच्छा है, भागते भी तेज है, टैकल भी मार लेते हैं। तो कैप्टनसी मेरी अर्जुन देशवाल, यहाँ पे वाइस कैप्टनसी मेरी रहेगी असलम इनामदार को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो पर लाइक जरूर करें। टेलीग्राम लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।